हेलो एवरीवन, तो आज हम बात करते हैं डेवलपमेंटल। तो जब developmentalchanges हमें देखने को मिलते हैं, जैसे कि हमने देखा physical development हमें देखने को मिलता है, psycosexualdevelopment हमें देखने को मिलता है, psychosocial development देखने को मिलता है और moral development देखने को मिलता है। तो हम एक एक चीज़ को डिस्क्राइब करते हैं कि physical development में हमें किस किस तरह की चीज़ें देखने को मिलती हैं। जैसे कि यहाँ पर लिखा है physical changes in the body involve changes, जो भी हमारी फिजिकल एक्टिविटीज़ होती हैं, जो हमारे ग्रॉस मोटर होते हैं, जो फाइन मोटर होते हैं, जैसे कि हमारा हो गया और भी अदर विजन हो गया, हेयरिंग हो गया, परसेप्चुअल जो हमारा डेवलपमेंट हमें देखने को मिलता है physical development के अंतर्गत। अब जैसे कि हम बात करते हैं फाइन मोटर और ग्रॉस मोटर की, तो जो हमारे फाइन मोटर होते हैं, जो हमारे सिंपली जो एक्टिविटीज़ होती हैं, लाइक that किसी भी चीज़ को होल्ड करना, किसी भी ऑब्जेक्ट को हाथ से पकड़ने की कोशिश करना, तो ये इस तरह के जो हमारी एक्टिविटीज़ देखने को मिलेंगी ये हमारे फाइन मोटर के अंदर आ जाती हैं। और हम बात करते हैं ग्रॉस मोटर की, तो जो हमारे ग्रॉस मोटर होते हैं, जैसे कि बच्चे को पेंसिल को होल्ड करना थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स एक्टिविटीज़ हो जाती हैं, तो इस तरह के जो हमें डेवलपमेंट देखने को मिलते हैं वो हमारे physical development के अंदर आते हैं। नेक्स्ट हम बात करते हैं psycosexualdevelopment. तो इसमें जो भी हमारे डेवलपिंग होती है इंस्ट्रक्टिव और सेंशुअल जो हमारे प्लेजर्स होते हैं वो उसके अंतर्गत हमें देखने को मिलते हैं। तो हम यहाँ फर्स्ट बात करते हैं, जैसे कि यहाँ पर देखने को मिलता है एनल फेज, ओरल स्टेज जो हमारी होती है, या फिर लेटेंट जो फेज होता है, या फिर जेनाइटल फेज होता है। हम बात करते हैं ओरल स्टेज की। जो ओरल स्टेज होता है जो हमारे इन्फेंसी पीरियड में होता है, फर्स्ट ईयर ऑफ लाइफ में हमें देखने को मिलता है। इसमें होता क्या है, जो ओरल रीजन से जो हमारा सेंसरी एरिया है, जैसे कि माउथ के थ्रू फीडिंग करना, ब्रेस्ट फीडिंग करना, सकिंग करना, इस तरह की जो हमारा फेस हो जाएगा ये हमारा ओरल फेस के अंदर आ जाता है। नेक्स्ट हम जैसे कि हमने देखा एनल फेस, तो ये psycosexualdevelopment के अंतर्गत आते हैं। जैसे कि एनल फेस में हमें देखने को मिलता है कि ये जो हमारे three to, two to three year के जब बेबी हो जाता है या फिर जो ईयर ऑफ लाइफ होती है, वहाँ पर हमें देखने को मिलता है कि यहाँ पर यूरेथ्रल एरिया जो को, uh, क्योंकि बच्चे मोस्टली छोटे में क्या होता है, बेड में ही वॉशरूम हो जाता, मतलब ये यहाँ पर मोशन हो जाता है या फिर यूरिन पास आउट हो जाती है। तो यहाँ पर जो एनल स्टेज में होता है वो होल्ड करने का एक उनको एक फील होने लगता है, जो सेंस, जो हमारी सेंसरी ऑर्गन्स हैं उनको यूरेथ्रल जो एरियाज है, मतलब वहाँ पे वो उसको कंट्रोल कर सकते हैं या फिर होल्ड कर सकते हैं फीसिस पास आउट करने से पहले या फिर यूरिन पास आउट करने से पहले कुछ समय वॉशरूम तक जाने के लिए वो होल्ड करके रख सकते हैं। नेक्स्ट हम यहाँ पर देखते हैं, जैसे कि हमारा हो गया ओरल फेज हो गया, हम बात करते हैं यहाँ पे लेटेंसी फेज जो, जो कि हमें ट्वेल्व ईयर एज में देखने को मिलती है। यहाँ पर सेम सेक्स या फिर सेम एज के बच्चों के साथ फ्रेंडशिप रखना या फिर अपनी पर्सनालिटी को लेके एक गैंग के साथ घूमना, तो मतलब इस तरह की ये जो हमारे लेटेंट फेज में हमें इस तरह की चीज़ें देखने को मिलेगी। तो ये सारी चीज़ें हमारी हो जाती हैं psycosexualdevelopment के अंतर्गत। नेक्स्ट हम यहाँ पर देखते हैं psychosocial development. अब बात करते हैं हम psychosocial development की।
तो यहाँ पर हम देखते हैं कि ये पर्सनालिटी डेवलपमेंट है। यहाँ पर psychosocial जो डेवलपमेंट में हम यहाँ पर देखते हैं, जैसे कि हम यहाँ पिक्चर के हेल्प से देख पाते हैं कि ट्रस्ट एंड मिसट्रस्ट से हम स्टार्ट करते हैं, तो ऑटोमेटिक एज के साथ साथ ये सारी चीज़ें, ये डेवलपमेंट हमें देखने को मिलता है। जैसे कि छोटे बच्चे से देखते थे हम, ट्रस्ट एंड मिसट्रस्ट मदर के पास वो बहुत ही जल्दी, मतलब मदर अगर जिससे कनेक्टेड है, घर पे जो फैमिली मेम्बर्स हैं उस पर वो ट्रस्ट करता है, या फिर अदर पर्सन अगर आ जाता है तो उसके पास जाने के लिए इतराता है या फिर रोने लगता है। तो ये ट्रस्ट और मिसट्रस्ट के अंदर हम देख सकते हैं। ऑटोनॉमी एंड सेम फील होना, थोड़े और बड़े हो जाते हैं बच्चे तो यहाँ पर सेम फील होने लगती है, तो ये psychosocial development के अंदर आ जाता है। उनको सेम फील भी होता है, गिल्ट फील भी होता है, उनको परख होने लगती है हर चीज़ की। यहाँ पे इंडस्ट्री एंड इन्फीरियर जैसे जैसे बड़े हो जाते हैं तो उनको अपने क्लास को लेके या फिर अगर क्लास में है तो उनको लेके कंपटीशन, तो इस तरह की जो चीज़ें हमें देखने को मिलेगी। psychosocial development, एक अपनी आइडेंटिटी होनी चाहिए, एक मतलब एक हर तरह से मेंटेनेंस करके रखते हैं, तो ये सारा चीज़ हो जाएगा हमारे psycosexual development में। यहाँ पर पर्सनालिटी डेवलपमेंट बोलेंगे कि वो अपने पर्सनालिटी को, यहाँ पर पर्सनालिटी के अंतर्गत ये सारी चीज़ें आ जाती हैं। नेक्स्ट हम बात करते हैं moral development. अब moral development में हम देखते हैं, यहाँ पर moral development में देखते हैं refer to growing to right and wrong, जो भी चीज़ें होती हैं right and wrong, self interest बढ़ने लगता है, या फिर जो भी अवॉइड पनिशमेंट हमें देखने को मिलता है, गुड बॉय एटीट्यूड, खुद का एक एटीट्यूड देखने को मिलता है, स्किल डेवलपमेंट देखने को मिलता है इसी के अंतर्गत। और मोरल एक्टिविटीज़ के अंदर जैसे कि हम और भी चीज़ देखते हैं, लाइक जो हमने देखा था फाइन मोटर और ग्रॉस मोटर जो एक्टिविटीज़ होती हैं, ये भी हमारे मोटर डेवलपमेंट में आ जाएंगी। जो भी स्किल होती है फॉर, जैसे कि फॉर एग्जांपल हमने बात की थी फाइन मोटर स्किल में कि कुछ कुछ जो चीज़ें होती हैं, जैसे कि जो सिंपली एक्टिविटीज़ होती हैं लाइक that hold करना, बुक्स को होल्ड करना, या फिर जो भी सिंपल सिंपल थिंग्स होती हैं वो हमारे मोटर स्किल में आ जाएंगी, तो फाइन में आ जाएगी। ग्रॉस में थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स जो हमारी एक्टिविटीज़ हो जाएंगी वो हमारे ग्रॉस मोटर एक्टिविटीज़ में आ जाती हैं। तो स्किल डेवलपमेंट हमें देखने को मिलेगा, या फिर आ, बोल सकते हैं कि कुछ अदर एक्टिविटीज़ जो जैसे कि हमने फाइन मोटर और ग्रॉस मोटर में देखा, तो ये हो जाता है हमारा moral development. नेक्स्ट देखते हैं cognitive development. तो cognitive development में हमें ये देखने को मिलता है जो बच्चे की लर्न करने की कैपेसिटी होती है या फिर जो एबिलिटी होती है वहाँ पर हमें देखने को मिलती है, अंडरस्टैंडिंग देखने को मिलती है, एक्सपीरियंस के अकॉर्डिंग उनमें अंडरस्टैंडिंग भी हमें देखने को मिलती है, और रिटर्न नॉलेज भी हमें देखने को मिलता है। न्यू सिचुएशन को देख के वो फेस करके एक्सपीरियंस के साथ उस चीज़ को लर्न करने की उनमें कैपेसिटी देखते हैं, या फिर जो cognitive development में हम देख सकते हैं कि किसी भी प्रॉब्लम को सॉल्यूशन भी यहाँ पर देखने को मिलता है। पैक्ड स्टेज में cognitive development को बहुत अच्छे से बताया हुआ है, ये हम नेक्स्ट क्लास में सभी को बहुत ही अच्छे से डिस्क्राइब करेंगे अकॉर्डिंग टू थ्योरी कि किसने क्या क्या यहाँ पर बताया है। तो ये तो हमारा हो जाएगा cognitive development, जहाँ पर स्किल डेवलपमेंट हमें देखने को मिलता है, लर्निंग फेज देखने को मिलता है। तो इस तरह की जो हमने, ये तो हमने देखा डेवलपमेंट कि किस किस तरह से हमें डेवलपमेंट देखने को मिलते हैं। आई होप कि आपको समझ में आया होगा ये cognitive development और अदर भी जो हमने देखे, तो ये डेवलपमेंट के हमें देखने को मिलता है कि डेवलपमेंट किस किस स्टेज में हमें यहाँ पर चेंजेस देखने को मिलते हैं। थैंक यू. आई होप कि आप लोग को समझ में आया होगा। अदरवाइज अगर कोई भी डाउट होता है तो आप कमेंट करके यहाँ पर क्वेश्चन राइज कर सकते हैं। Thank you.